पूछते मेरे भाई कि सर हम पूरी वर्कआउट पूरे शिद्दत से करते हैं और साथ ही हम पूरी डाइट भी हम पूरी तरीके से फॉलो करते हैं, लेकिन तब भी हमारी बॉडी क्यों नहीं बनती? तो जिनकी बॉडी नहीं बन रही भाई और जिनकी बॉडी रुकी हुई है और बिल्कुल भी ग्रो नहीं कर रही है, तो ये वीडियो उनको पूरा की पूरा देखना चाहिए। इस वीडियो में आपको पूरी नॉलेज मिलेगी और छोटे-छोटे पॉइंट ऐसे मिलेंगे जो आपको किसी ने बताए नहीं होंगे। तो भाई मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम है vivansh fitness. तो इस ऐसे ही वीडियो इस चैनल पे आते रहते हैं मेरे भाई। एक टॉपिक जो बॉडी नहीं बनने का बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं और मैं जिम में अक्सर देखा करता हूँ कुछ गलतियां जो आप लोग शायद इस दोहरा रहे होंगे, तभी इसी कारण से आपकी बॉडी नहीं बन रही होगी। तो इस चीज को अगर जब आप फॉलो करोगे और अपनी अप्लाई करोगे लाइफ के अंदर, जिम लाइफ के अंदर, तो हंड्रेड वन परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन उससे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना पड़ेगा, तभी आपको लोगों को ये सब चीज़ें नॉलेज आप लोगों को मिलेगी। तो देखो पॉइंट पे आते हैं अब बात, और जो मैं आपको पहले ही बता दूं कि ज़्यादा वीडियो लंबा हमारा बनता नहीं है, छोटे वीडियो पे हमारा फोकस ज़्यादा रहता है। तो कुछ लोग बोलते हैं सर हम पूरी डाइट फॉलो करते हैं और पूरी वर्कआउट बहुत अच्छी तरीके से करते हैं, छः के छः दिन पूरा वर्कआउट करते हैं, कभी कभार तो कोई संडे को जिम खुला रहता है तो उस दिन भी वर्कआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ गलतियां आप लोगों को बताना है, उस गलतियों से आप लोग को सीख के आपको आगे बढ़ना है और एक अच्छी बॉडी को अचीव करना है। तो सबसे पहले वही गलती कि लोग बहुत बोलते हैं कि भाई हम पूरा वर्कआउट हम कंप्लीट करते हैं सर, हम दो से तीन घंटे हम जिम के अंदर वर्कआउट करते रहते हैं, बिल्कुल आ, रुकते नहीं हैं और कंटिन्यू सातों के सातों दिन करते हैं। तो सबसे पहले मेरी भाई बात, तो दो घंटे आपको वर्कआउट किस हिसाब से करना चाहिए, क्या लेवल होता है आपका, क्या आप आ, स्टार्टिंग है, बिगनर है, इंटरमीडिएट है या एडवांस है, इस तरीके से अपनी बॉडी को फाइन करना पड़ता है। या आप ये गलती कौन करता है मेरे भाई, जो बिल्कुल नया नया बंदा रहता है वही ये सब चीज़ें दोहराता है, क्योंकि उसको लगता है ज़्यादा वर्कआउट करूंगा तो ज़्यादा बॉडी बनेगी मेरी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको पैंतालीस मिनट का वर्कआउट करना पड़ता है और बढ़िया फोकस के साथ में वर्कआउट करना पड़ता है। दो से तीन घंटे उनको लगते हैं जो अननेसेसरी अपनी बॉडी को ट्रेन करते हैं, ओवरलोड डालते हैं या फिर ईगो लिफ्टिंग करने की कोशिश करते हैं। वो सोचता है कि सामने वाला दो घंटे वर्कआउट करता है तो मैं तीन घंटे या चार घंटे वर्कआउट करूं ताकि मेरी बॉडी उस तरीके की हो जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं मेरे भाई। जब तक आप अपने खुद को नहीं पहचानोगे, खुद की डाइट को नहीं फॉलो कर पाओगे। जैसे अगर बिगनर बंदा है तो पैंतालीस मिनट का वर्कआउट बहुत होता है, लेकिन आपको बहुत अच्छी तरीके से पूरे फॉर्म के साथ में। और दूसरा ये फॉर्म गलती करते हैं बहुत से लोग, क्या करते हैं वर्कआउट के काम में ईगो लिफ्टिंग है, जैसे मैंने बात करी तो वो ईगो लिफ्टिंग करते हैं और वो फॉर्म भी गलत करते हैं, इसकी वजह से उनको इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो भाई ज़्यादा वर्कआउट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ज़्यादा बॉडी बनती है।
नॉर्मल आप 45 मिनट से एक घंटे का वर्कआउट करो, बहुत होता है। दूसरी गलती ये मेरे भाई कि सातों के सातों दिन वर्कआउट करना। लोगों को क्या हो जाता है, बिल्कुल माइंड में चढ़ जाता है कि भाई वर्कआउट करेंगे हमारी बॉडी बनेगी, कंटिन्यू हम वर्कआउट करें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जितना आपको वर्कआउट करना रहता है उससे ज़्यादा कठिन आपकी रिकवरी होती है। आप जब तक रिकवर नहीं करोगे, अपनी मसल को रिकवर नहीं करोगे, तब तक आप अच्छा वेट लिफ्ट कर ही नहीं सकते हो। और जितना वर्कआउट ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है उससे ज़्यादा आपको रेस्ट भी ज़रूरी है। तो प्लीज़ पाँच दिन वर्कआउट इनफ होता है। फिर मैं वही बात दोहराता हूँ कि आपको खुद फाइंड करना पड़ेगा कि आप बिगनर हो, एडवांस हो, वो हो। अगर आप बिल्कुल जिम गए गए हो तो ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। ऐसी गलती करोगे तो बिल्कुल भी आपकी बॉडी ग्रो नहीं होगी मेरे भाई। आप लोग क्या कर रहे हो यार। दूसरा ये है कि डाइट, आपको जब भी डाइट, आपको अब मैं बता रहा हूँ कि भैया डाइट हम टोटल फॉलो कर रहे हैं सर, तो क्या कर रहे हैं, प्रोटीन तो हम पूरा फुल ले रहे हैं और कार्ब्स कम कर रहे हैं, तो ये गलती भी बंदे लोग करते हैं मेरे भाई। कार्ब्स तो लाइफ है आप भाई, दिन भर में आपको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। फिर मैं वही बात दोहरा रहा हूँ कि आपको क्या करना है, वेट गेन करना है, वेट लॉस करना है, तब आप जाके कार्ब्स को कट करो, वो भी स्टार्टिंग के टाइम पे बिल्कुल भी नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि आप कार्ब्स कम कर दो, प्रोटीन हाई कर दो। तो भाई बहुत से लोग क्या होता है कि जब प्रोटीन हाई करते हैं तो बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है और उसमें पानी नहीं पीते हैं। और ये गलती भी एक ना मान सकते हो कि आप प्रोटीन ले रहे हो, प्रोटीन डाइट का मतलब ये नहीं होता है कि आप प्रोटीन ही प्रोटीन लो, लिक्विड बिल्कुल भी नहीं लो। लिक्विड आपको, लिक्विड मतलब पानी बिल्कुल भी नहीं लो। पानी आप तो जब तक नहीं लोगे, जब तक आपकी बॉडी में नहीं जाएगा वो फाइन नहीं होगा, है ना। इसके वजह से आप कम से कम पाँच छः लीटर, आपको तीन से चार लीटर बोल सकते हो आप, पानी पीना ही पीना है मेरे भाई। ऐसा नहीं है कि हमको पानी पीना नहीं है और बस कुल ये सप्लीमेंट ले लिया। और चौथी या पांचवी गलती आप ये बोल सकते हो कि भाई लोग ये सोचते हैं कि प्रोटीन का एक डब्बा लेने से उनकी बॉडी बनती है। भाई प्रोटीन का एक डब्बा लेने से नहीं होती है, वो आपके जो आपको 110 120 ग्राम प्रोटीन लेना पड़ता है। आप उतना चिकन एग या आप वेजिटेरियन हो, अगर नहीं ले पा रहे हो तो तब प्रोटीन ऐड करो ना यार मेरे भाई, तब जाके आपको उसका सही रिजल्ट मिलेगा। बंदे क्या करते हैं, केवल प्रोटीन प्रोटीन ले लेते हैं, फिर बोलते हैं सर बॉडी नहीं ban rahi hai. कुछ गलती हमारी भी रहती है मेरे भाई, ऐसा नहीं है कि पूरा दोष हम अपनी बॉडी को ही दो, कुछ हमारा माइंड का भी रहता है। हम ये सोचते हैं ज़्यादा वर्कआउट, ज़्यादा प्रोटीन, ये सब चीज़ें नहीं होती है। मैं एक ही चीज़ आपको इस सब चीज़ों का आंसर देना चाहता हूँ, आप एक नॉर्मल वर्कआउट करो, 45 मिनट करो, 4 से 5 दिन करो, फिर वो बोलता हूँ कि आपको टाइम कितना है, बिगनर है कि एडवांस है, 5 दिन करो, फिर 2-3 महीने बाद 6 दिन करो, ऐसा वर्कआउट करना चाहिए। और एक ही चीज़ मैं बता रहा हूँ, बॉडी बनने के लिए तो भाई टाइम देना पड़ता है, बस एक ही चीज़ है, आपको टाइम देना पड़ेगा। जब तक आप टाइम नहीं दोगे, टाइम मीनिंग ऐसा नहीं दो दो तीन तीन चार चार घंटे, ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, आपको अगर आप दो महीने तीन महीने की बॉडी समझ रहे हो कि एक महीने में बॉडी बन जाएगी, इस पर भी एक वीडियो बनाया मैंने, तो जाके देखना। एक महीने में कभी भी किसी की बॉडी नहीं बनती, ना दो महीने में ना छः महीने, साल भर में हम कंटिन्यू डाइट वगैरह फॉलो करने पे हमको बॉडी दिखती है, हाँ भाई कि ये बॉडी है, दिखने लग गई है बॉडी। और ऐसा भी नहीं है कि हम साल भर के बाद में बंद कर दें, साल भर के बाद में नहीं भाई, ये लाइफ टाइम हमको फॉलो करना पड़ता है। और कम से कम दो से तीन चार साल हम जब देंगे ना अपनी बॉडी को, जब जाके बॉडी हमारी दिखेगी, है ना, तब लोग बोलेंगे कि हाँ भाई हम जिम जा रहे हैं। और, और ये बात भी हमेशा, ये बात मैं हमेशा अक्सर कहता हूँ कि भाई हमको खुद से अपना कंपटीशन रखना चाहिए यार, दूसरों से नहीं। हम कल से क्या आज बेहतर हुए उसको पूरा टाइम टेबल के हिसाब से लिखना चाहिए। हमारा अपना वर्कआउट शेड्यूल प्लान हमने पूरा करना चाहिए कि जैसे इस वीक हमारा क्या है, पंद्रह से बीस दिन या वन मंथ का हमारा प्रोग्राम क्या है, हमको कितने रेपिटेशन कितने सेट्स मारने हैं, ये चीज़ हमको ज़रूर देखनी चाहिए कि हमने कितना लिफ्ट किया पिछले वीक, इस वीक कितना लिफ्ट कर रहे हैं हम भाई। ये जो छोटी छोटी गलतियां हैं ना मेरे भाई, यही कारण रहता है बॉडी नहीं बनने का। बाकी तो वो छोड़ दो बात को, बाकी हम चीज़ें फॉलो करें, इसको फॉलो करें तो ऐसा नहीं होता है, इसको भी आपको फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके आपकी बॉडी एक नेक्स्ट लेवल की बनेगी। और फिर मुझसे कोई ये पूछने वाला बंदा नहीं रहेगा कि भाई सर बॉडी क्यों नहीं ban rahi hai, है ना। तो प्लीज़ इस तरीके की छोटी छोटी गलतियां जो आप लोग करते हैं, मैं थोड़ा सा जल्दी बोल देता हूं भाई, तो थोड़ा सा आप कमेंट करके वापस भी पूछ सकते हो मुझसे कि मैंने क्या बोलता है, या रिपीट करके आप देख सकते हो, है ना, पॉज कर वर्क करके। तो ये चीज़ें जो मैं जिम में अक्सर देखता हूँ, अपने क्लाइंट्स के में देखता हूँ, तो ही मैं आप लोगों तक ये बात पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो ये मेरा अपना भाई कुछ एक्सपीरियंस था जो मैंने लोगों को देखा है। कभी कभार खुद भी ऐसा गलती करते हैं हम, ऐसा नहीं कि भाई कभी गलती हमने कभी नहीं करी, हमने भी गलती करी है ये सब चीज़ें, तब जाके फिर आप लोगों को ये बोलने के लायक हुए हम लोग। तो इसी तरीके की इस वीडियो भाई इस चैनल पे आते रहते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर और लाइक और जो भी सब्सक्राइब करना है भाई करो करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय भाई लोग।